Hello student, welcome to Tashu Academy. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हिंदी का भाग दो। ऑलरेडी भाग एक डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने आपको बताया था रिक्त स्थान की पूर्ति करना तथा त्रुटियों को ढूंढना। ये दो टॉपिक हम हिंदी के भाग एक में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ हम आपसे डिस्कस करेंगे हिंदी भाग दो में जो रीअरेंज करने को आता है, रीऑर्डरिंग करने को आता है, यानी जो एक पाँच सेंटेंस दिए रहेंगे आपको और उसको ऑर्डर से लगाना होगा आपको, जिसको रीअरेंजिंग या रीऑर्डरिंग भी बोलते हैं इंग्लिश में। और दूसरा जो है क्लो टेस्ट, जिसको एक पैरा होता है जिसके बीच बीच में गैप होता है, उसमें हमें कुछ शब्द अप्रोप्रिएट भरने होते हैं, जिससे हमारा जो पूरा सेंटेंस, पूरा पैराग्राफ है ना, वो एक मतलब अच्छा सा उसका सेंटेंस निकले। तो ये दो चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट आज चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही लगा बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे उन्हें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले। वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। स्टूडेंट, सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें जो इस एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं। यहाँ पे मैं आपको दो चीज़ डिस्कस कर रहा हूँ, मैंने आपको बता दिया, एक री ऑर्डर करने को आता है, रीअरेंजिंग करने को आता है, तो जो ये है, और दूसरा जो क्लो टेस्ट आता है इंग्लिश में, उसी तरीके से एक इसमें भी पैरा आता है जिसमें बीच बीच में गैप होते हैं और आपको कुछ सेंटेंस वहाँ फिल करके उसके अच्छे से एक पैरा पूरा एक मतलब स्टोरी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको ये दे रहा हूँ क्वेश्चन, ठीक है, जिसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें और ख़ुद से इसका आंसर आप लोग लगाएं अपने कॉपी में और मुझे भी कमेंट करके बताएं, ठीक है। और इसका आंसर हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। आप लोग खुद से अपने आप को अब अपना मूल्यांकन खुद करिए और देखिए, क्योंकि धीरे धीरे एग्ज़ाम आपके बिल्कुल नियरेस्ट आ रहा है, तो इनका आपको खुद एक मूल्यांकन करना होगा कि हमारा अब जो लेवल है वो कहाँ तक पहुँच रहा है। तो ये देख लीजिए, रीऑर्डरिंग करने के लिए है, इसका आप वो ले लीजिए, जहाँ पे दिया गया है कि छः कथन दिए गए हैं, ठीक है, A B C D E F, और छः कथनों को इस तरह व्यवस्थित करिए कि उनसे एक अर्थपूर्ण परिच्छेद बन जाए। फिर उसके बाद दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी यहाँ से आपके टोटल फाइव क्वेश्चन आते हैं और बहुत ईजी से आपके ये क्वेश्चन रीऑर्डरिंग करने से हो जाते हैं। इनको अरेंज करना है, जैसे ए में क्या दिया है, बी में क्या दिया है, सी में क्या दिया है, डी में क्या दिया है, ई में क्या दिया है, एफ में दी, क्या दिया है। इन सबको ध्यान से पढ़िए और एक दूसरे को मिला के एक स्टोरी टाइप का बहुत अच्छा सा बनाइए। तो पहला ये हो गया, और इसका जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये इसके क्वेश्चन है, ठीक। तो वहाँ आप स्टोरी पहले पढ़िएगा, उनको ए बी सी डी के रूप में अरेंज करिएगा, एक स्टोरी फॉर्म में बन जाएगी। फिर आप एक एक करके आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। जैसे पहला है पुनर्व्यवस्था के बाद पहला वाक्य कौन सा होगा, यानी उस पाँचों छहों सेंटेंस में पहला सेंटेंस कौन सा होगा, पहला वाक्य कौन सा होगा। तो इसमें ए एफ ई सी जो भी होगा आप आंसर करिएगा। वैसे सेकंड है, वैसे थर्ड है, वैसे फोर है, वैसे फाइव है, यानी सारे यहाँ पूछे गए हैं, चौथा, पाँचवा, दूसरा, तीसरा। तो इनका स्क्रीनशॉट लेकर अपने कॉपी पे आप ज़रूर बनाएं, जिससे आपको आंसर जब मिलेगा तो आप कमेंट में भी ज़रूर करिएगा इसको।
दूसरा ये है, आप देख लीजिए, जिसमें लिखा गया है कि निम्नलिखित अनुच्छेदों में रिक्त स्थान दिए गए हैं, प्रत्येक प्रश्न के लिए पांच विकल्प दिए गए हैं। अनुच्छेद के विषय को समझने के लिए उसे सावधानीपूर्वक अध्ययन कीजिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी ये क्लो टेस्ट की बात कर रहा है। देखिए ये छोटा सा है बट थोड़ा सा है, अच्छा है, मॉडरेट लेवल का है, तो पढ़िए आप इसको। जहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव दिए गए हैं और यहाँ one two three four five तक A B C D E तक ऑप्शन दिए गए हैं कि इनमें से कौन सा आप शब्द वर्ड यहाँ पे फिल कर दो जिससे इसका सेंटेंस का एक अच्छा सा मीनिंग निकले, मीनिंगफुल हो जाए। तो ये भी आपको करना है और जो भी आपका आंसर हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। इसका जो आंसर है वो हम आपसे अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all, thank you for watching. इनका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा क्योंकि अपना मूल्यांकन करना बहुत ज़रूरी है। Thank you for watching.